लेकिन भाईयों बैनों हम लोग आजहादी के अमरित काल्ब हैं हमारी 75 साल की यात्रा को उसका गवरोगानी करते रहेंगे अपनी ही पीट थप थपाते रहेंगे तो हमारे सपने कहीं दूर चले जाएंगे और इसलिए 75 साल का काल्गन कितना ही शांदार रहा हो कितने ही संकटों वाला रहा हो कितने ही चुनोतियों वाला रहा हो कितने ही सपने अधुरे दिखते हो उसके बावजुद्धी आज जब हम अमरिक काल में प्रवेश कर रहे हैं अगले 25 वार्ष हमारे देश के लिए अकिन्त महत्व पूरा है और इसलिए जब मैं आज मेरे सामने लाल किरोश पर से एक सो तीस करोर देश वासियों के सामर्था का स्मरण करता हूँ उनके सपनों को देखता हूँ उनके संकल्पों की अनुभूती करता हूँ तो साथियों मुझे लगता है आने वाले 25 साल के लिए हमें उज पांच पंच प्राण पर अपनी शक्ति को केंद्रित कर दी हूँ अपने संकल्पों को करिंद्रित करना होगा अपने सामर्था को केंद्रित करना होगा और हमें उन पंच प्राण को ले करके तो होजार सै तालीच जवाज हदी के सो साल होंगे आज हदी के दिवानों के सारे सपने पूरे करने का जिम्मा उठा करके चलना होगा देए जब मैं पंच प्राण की बात करता हूँ तो पहला प्राण अब बेश बड़े संकल्प ले करके ही चलेगा बहुत बड़े संकल्प ले करके चलना होगा और वो बड़ा संकल्प है विक्सित भारण अब उससे कुछ कम नहीं होना जाए बड़ा संकल्प ले दूसरा प्राण दूसरा प्राण है किसी भी कौने में हमारे मन के भीतर आदतों के भीतर गुलामी का एक भी आउश अगर भी अभी भी है तो उसको किसी भी हालत में बचने नहीं देना अब सत्प्रतिशत सेंकडो साल की गुलामी ने जहां में जकर कर रखा है हमारे मन और भाव को बांच करके रखा हुआ है हमारी सोच में विकृतियां पैदा करके रखी है हमें गुलामी की छोटी सी छोटी चीज भी कहीं नजराती है हमारे भीतर नज़राती है हमारे आसपास नज़राती है हमें उससे मुक्ति पानी ही होगी यह हमारा दूसरी प्राण शक्ती है तीसरी प्राण शक्ती हमें हमारी विरासत पर गर्व होना चाहिए हमारी विरासत के प्रती क्योंकि यही विरासत है जुसने के भारत को स्वणिम काल दिया था दो यहीं विरासत है जो समानेय को परिवर्टन करने کی आदत रखती है यहीं विरासत है जो काल बाय चोड़ती रही है निथ्य नुतन सुकारती रही है और इसलिए इस विरासत के प्रती हमें गर्ब होना चाहिए चौथा प्राण वो भी उत्राई महत्वपूर्ण है और वो है एकता और एक जुटता 130 करोर देश स्वाचियों में एकता न कोई अपना न कोई पनाया एक ताकी ताकत एक भारत स्वेश्ट भारत के सपनों के लिए हमारा चौथा प्राण है और पांचवा प्राण है नागरीकों का कर्टव्या नागरीकों का कर्टव्या जिसमें प्रधान मंत्री भी बाहर नहीं होता है मुख्ध मंत्री भी बाहर नहीं होता है वो भी नागरीक है नागरीकों का कर्टव्या यह हमारे आने वाली प्रती साल के सपनों को पूरा करने के लिए एक बहुत बड़ी प्राण शक्ति है झाल झाल झाल